स्वागत है दोस्तों आप सभी का संकल्प के YouTube channel Edu Sankalp पे। मैं कुणाल बांसल एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे HCF और LCM सीरीज में हमारा सेकंड लेक्चर, और आज के लेक्चर में हम HCF पे बात करेंगे, HCF का कॉन्सेप्ट समझेंगे और एग्जाम में HCF के बेस पे जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सारे आज हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो आज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है HCF चैप्टर के हिसाब से, तो अंत तक वीडियो को जरूर देखें ताकि आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आ सके। तो ये दोस्तों शुरू करेंगे आज का हमारा लेक्चर। तो सबसे पहले HCF होता क्या है जी, HCF उसका हमें मीनिंग पता होना चाहिए, which means highest common factor. ठीक है जी, Highest Common Factor. अब Highest Common Factor का मतलब निकलता है, सबसे पहले इसके लिए हमें फैक्टर का मीनिंग समझना जरूरी है। फैक्टर यानी कि वो वैल्यू जो डिवाइड कर सकता है जी किसी दूसरी वैल्यू को। फॉर एग्जांपल हम बोल रहे हैं जी सिक्स, ठीक है जी। अब सिक्स को मैं कौन कौन सी वैल्यू पे डिवाइड कर सकता हूं जी, वन पे, टू पे, थ्री पे या सिक्स पे, ठीक है जी। तो ये जो चार वैल्यूज हैं वन, टू, थ्री एंड सिक्स, ये सिक्स के फैक्टर्स माने जाएंगे, मतलब ये सिक्स को डिवाइड कर सकते हैं जी, ठीक है। तो हमें चाहिए Highest Common Factor, मतलब कोई ऐसा फैक्टर जो दो या दो से ज्यादा वैल्यूज में कॉमन हो और उनमें से सबसे बड़ा जो होगा वो हमारा HCF होगा, ठीक है। अब HCF निकालने के डिफरेंट मेथड्स हैं दोस्तों, जैसे कि एक प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड है, लॉन्ग डिवीजन मेथड है, या डिफरेंस मेथड है, जो ट्रिक है एक डिफरेंस मेथड, वो भी मैं आपको क्वेश्चंस में आगे बताऊंगा। और इसी तरह से एक लीस्ट वैल्यू मेथड है HCF के अंदर, वो भी एक ट्रिक है जिससे हम HCF को ऑरली निकाल सकते हैं। तो वो सारी ट्रिक्स भी मैं आपको बताऊंगा वीडियो के अंदर। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कुछ डायरेक्ट इसके जो कॉन्सेप्ट्स पूछे जाते हैं जी वो हम समझ लेते हैं, जिसमें हमारा फर्स्ट केस क्या पूछा जाता है, find the greatest possible number which will divide x, y and z leaving no remainder. हमें सबसे बड़ा पॉसिबल नंबर पता करना है जो x को भी डिवाइड करे, y को भी डिवाइड करे और z को भी डिवाइड करे। तो अब जो चीज डिवाइड करेगी वो क्या होती है दोस्तों, फैक्टर होता है, ठीक है। और हमें कौन सा पूछा गया, तीनों को डिवाइड करे, इट मींस कॉमन फैक्टर हो गया। और ग्रेटेस्ट पॉसिबल पूछा गया, इट मींस हमें HCF पूछा गया x, y और z का। तो इसका हम सॉल्यूशन क्या बनेगा दोस्तों, HCF of x, y, z।
इसी तरीके से सेकंड केस हमें जो पूछा जाता है which is find the greatest possible number which will divide x y and z leaving remainders a b and c respectively. सबसे बड़ा पॉसिबल नंबर ढूंढो जो x को डिवाइड करेगा तो a रिमाइंडर आएगा, जो y को डिवाइड करेगा तो b, और जो z को डिवाइड करेगा तो c रिमाइंडर आएगा। तो हमें करना क्या है, जिस वैल्यू का जितना रिमाइंडर वो रिमाइंडर उसमें से माइनस करना है और उसका HCF निकालना है। मतलब x, HCF of x minus a, y minus b and z minus c। तो ये हमारा सेकंड केस बनता है, ठीक है। जितना जितना रिमाइंडर वो रिमाइंडर माइनस करके HCF। तीसरा केस, तीसरा केस क्या पूछता है, find the greatest possible number which will divide x, y and z leaving same remainder a in each case. अब ये सिमिलर है दोस्तों जो पिछला केस था, बस ये फर्क है कि इसमें जो रिमाइंडर है वो सब में सेम है a, और पिछले केस में सबका अपना अपना रिमाइंडर था। तो जित इस केस में रिमाइंडर अगर a है तो सब में से हम a माइनस करेंगे, x minus a, y minus a और z minus a। इसमें से तीनों में से एक रिमाइंडर माइनस किया और उसका हमने क्या कैलकुलेट करना उसके बाद HCF। तो सॉल्यूशन बन जाएगा HCF of x minus a, y minus a and z minus a। Fourth case है दोस्तों जिसमें पूछा जाता है find the greatest possible number which will divide x, y and z leaving same remainders in each case. ठीक है जी, सबसे बड़ा नंबर निकालना है जो x को भी डिवाइड करे, y को भी डिवाइड करे और z को भी, और सबके केस में रिमाइंडर सेम आए, बट हमें रिमाइंडर नहीं पता। थर्ड केस में भी रिमाइंडर सेम था बट उसमें हमें रिमाइंडर गिवन था। फोर्थ केस में रिमाइंडर सेम है बट रिमाइंडर नहीं पता। तो इस केस में हमें क्या कैलकुलेट करना है, HCF of x minus y, y minus z and z minus x। तो ये चार बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं HCF के रिगार्डिंग जो हमें याद रखने हैं दोस्तों। और सबसे बड़ी बात, कहां पे HCF निकालना और कहां पे LCM निकालना है उसकी पहचान हम करेंगे कि हमें फैक्टर की जरूरत है या मल्टीपल की, क्योंकि फैक्टर का काम क्या है दोस्तों, डिवाइड करना, और मल्टीपल वो वैल्यू होती है जो डिवाइड होती है किसी दूसरे नंबर पे। तो उससे हमें अंदाजा लगेगा कि HCF का क्वेश्चन है या LCM का क्वेश्चन है। आइए क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला question, find the greatest number which will exactly divide 200 and 320। हमें सबसे बड़ा नंबर पता करना जो 200 और 320 दोनों को डिवाइड करे। इट मींस हमें क्या कैलकुलेट करना दोस्तों, HCF of 200 and 320। तो इसके लिए मैं पहले प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड यूज कर रहा हूं, उसके बाद मैं आपको इसके ट्रिक्स भी बताऊंगा। तो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड क्या बोलता है, 200 और 320 के कॉमन फैक्टर्स हम देखते हैं क्या बन रहे हैं जी। दोनों पहले 2 के टेबल पे कैंसिल आउट हो रहे हैं।
ये आएगा 100 और ये आएगा 160। फिर ये दोनों 2 के टेबल पे कैंसिल हो रहे हैं, ये आएगा 50 और ये आएगा 80। देन अगेन 2 के टेबल पे जा रहे हैं जी, ये ये आएगा 25 और ये आएगा 40। अब ये दोनों 5 के टेबल पे कैंसिल हो रहे हैं, तो 5 के टेबल पे इसको कैंसिल करते हैं, 5 और 8। अब 5 और 8 किसी भी कॉमन टेबल पे कैंसिल नहीं हो रहे, तो यहीं पे हम फैक्टराइजेशन रोकेंगे और ये वाली वैल्यूज को आपस में क्या करेंगे हम मल्टीप्लाई, और ये मल्टीप्लाई करने पे क्या आएगा, HCF आ जाएगा। तो HCF कितना बनेगा दोस्तों, 2 की पावर 3 इंटू 5, 8 इंटू 5 कितना होता है 40। तो करेक्ट आंसर हुआ ऑप्शन नंबर 4, 40 हमारा आंसर है, HCF है। तो ये तो है दोस्तों प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड, ठीक है। अब मैं आपको ट्रिक्स बताता हूं। एक होता है हमारे पास डिफरेंस मेथड। अब इस केस में हम डिफरेंस मेथड यूज करेंगे, बहुत आसानी से हम उसका HCF निकाल सकते हैं। जैसे हमें यहाँ पे 200 और 320 HCF निकालना है, तो इन दोनों वैल्यूज का डिफरेंस कर लीजिए। डिफरेंस कितना बनता है 120, और 120 से इन दोनों वैल्यूज को डिवाइड करके देखेंगे। अगर ये दोनों वैल्यूज 120 से डिवाइड हो गई तो ये 120 ही हमारा HCF माना जाएगा, ठीक है। अब इन केस ये वैल्यूज 120 पे डिवाइड नहीं हो रही तो हमें 120 के फैक्टर्स बनाने हैं और 120 का सबसे बड़ा फैक्टर जो दोनों वैल्यूज को डिवाइड कर देगा वो हमारा HCF हो जाएगा। तो 120 के फैक्टर्स हम देखेंगे, 1 इंटू 120, 2 इंटू 60, 3 इंटू 40, इस तरीके से, ठीक है जी, 4 इंटू 30। अब देखिए 120 सबसे बड़ा है या इससे डिवाइड नहीं हो रहे दोनों, तो 120 HCF नहीं हो सकता। तो 120 का नेक्स्ट बड़ा फैक्टर कौन सा है, 60। तो 60 से दोनों को डिवाइड करके देखा, वो भी डिवाइड नहीं कर रहा। तो नेक्स्ट क्या है जी, 60 के बाद किसका नंबर आएगा, 40। अब 40 के टेबल पे 200 भी डिवाइड हो रहा है और 320 भी डिवाइड हो रहा है, तो इट मींस हमारा HCF कितना हुआ जी, 40। तो जो फैक्टर उस डिफरेंस का वो फैक्टर जो वैल्यूज को डिवाइड करेगा वो ही हमारा HCF माना जाएगा। सबसे बड़ा फैक्टर हमें लेना है दोस्तों। तो ये है डिफरेंस मेथड दोस्तों, ये एक ट्रिक है HCF को निकालने की। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Find the HCF of two by three, four by five and six by seven. अब ये फ्रैक्शंस का केस है दोस्तों। LCM के केस पे भी हमने फ्रैक्शंस वाला पार्ट किया था, उसके, उसका फॉर्मूला था LCM of numerator upon HCF of denominator। और इसके केस में क्या होता है, HCF of numerator upon LCM of denominator।
ठीक है दोस्तों, अब हमारे पास तीन फ्रैक्शन हैं, two by three, four by five and six by seven. तो न्यूमरेटर का HCF two, four and six, अब इन तीनों का HCF हम कैलकुलेट करेंगे। ठीक है जी, टू, फोर और सिक्स का HCF मुझे टू दिख रहा है दोस्तों। ठीक है, और नीचे वाली वैल्यूज का LCM थ्री, फाइव और सेवन। अब थ्री, फाइव और सेवन तीनों ही प्राइम नंबर्स हैं, इनमें कुछ भी कॉमन नहीं है, तो LCM निकालने के लिए तीनों का प्रोडक्ट कर देना सिर्फ, three into five fifteen into seven one zero five, तो आंसर होगा हमारा two upon hundred and five. अब यहाँ पे आप शायद सोच रहे होंगे कि डायरेक्टली मैंने HCF टू कैसे निकाला, तो इसके लिए भी एक ट्रिक है दोस्तों। ट्रिक क्या है? लीस्ट वैल्यू मेथड। इसमें मैंने लीस्ट वैल्यू मेथड यूज किया HCF निकालने के लिए न्यूमरेटर का। लीस्ट वैल्यू मेथड क्या बोलता है, हमारे पास जैसे तीन वैल्यूज थी टू, फोर और सिक्स, हमने क्या करना है, सबसे छोटी वैल्यू उठानी है और इस वैल्यू के साथ बाकी सारी वैल्यूज को डिवाइड कर देना है। अगर बाकी सारी वैल्यूज उस छोटी वैल्यू से डिवाइड हो जाएंगी तो वो सबसे छोटी वैल्यू जो है वो हमारा HCF होगा। इन केस कोई वैल्यू उस वैल्यू से डिवाइड नहीं हो रही तो उस सबसे छोटी वैल्यू के हम फैक्टर्स बनाएंगे और जो फैक्टर बाकी वैल्यूज को डिवाइड कर देगा वो हमारा HCF हो जाएगा। जैसे कि डिफरेंस मेथड में हमने क्या किया था, डिफरेंस के फैक्टर्स बनाए थे। लीस्ट वैल्यू मेथड में हमने सबसे छोटी वैल्यू के फैक्टर्स बना के देखने हैं, जो फैक्टर सभी को डिवाइड कर देगा वो हमारा HCF होगा दोस्तों। तो इसमें मैंने लीस्ट वैल्यू मेथड यूज किया। अब टू फोर को भी डिवाइड कर रहा है और सिक्स को भी, इट मींस टू ही हमारा HCF बनेगा। Next, the greatest number which when divide 989 and 1327 leaves a remainder 5 and 7 respectively. अब देखो लैंग्वेज, हमें सबसे बड़ा नंबर पता करना है जो 989 को डिवाइड करे और 1327 को डिवाइड करे, मतलब जो वैल्यू इनको डिवाइड करे, और डिवाइड कौन करता है, फैक्टर। तो हमें फैक्टर की जरूरत है यहाँ पे। और कितना कितना रिमाइंडर आएगा, फाइव एंड सेवन। हमने सेकंड कॉन्सेप्ट पढ़ा था कि अगर रिमाइंडर आ रहा है तो रिमाइंडर को माइनस करना है और उसके बाद HCF निकालना है। तो 989 माइनस फाइव एंड 1327 माइनस सेवन, तो इन दोनों वैल्यूज का HCF निकालेंगे, ये आ जाएगा हमारे पास 984 और ये आ जाएगा दोस्तों 1320। तो इनका हमें HCF कैलकुलेट करना है, तो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड यूज कर रहा हूं यहां पे मैं। सबसे पहले ये टू के टेबल पे कैंसिल हो रहे हैं, four nine two six six zero, then again ये टू के टेबल पे कैंसिल हो रहे हैं, Two four six three three zero. फिर टू के टेबल पे जा रहे हैं जी ये। वन टू थ्री और ये जा रहा हमारे पास वन सिक्स और ये आ जाएगा five, one sixty five, one twenty three and one sixty five. और ये दोनों वैल्यूज अब थ्री के टेबल पे कैंसिल हो रही हैं, four one and five five. अब ये दोनों वैल्यूज में कोई कॉमन फैक्टर नहीं बचा तो यहीं पे डिवीजन रुक जाएगी और इनको मल्टीप्लाई करने पे हमें क्या मिलेगा, HCF. तो हमारा आ रहा है जी टू की power three into three, eight into three कितना होता है दोस्तों, ट्वेंटी फोर। तो आंसर क्या होगा जी, ऑप्शन नंबर थ्री ट्वेंटी फोर। आप बाकी मेथड से भी HCF निकाल सकते हैं, आप डिफरेंस मेथड भी यूज कर सकते हैं और आप इसमें लीस्ट वैल्यू मेथड को भी यूज करके HCF निकाल सकते हैं जी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the greatest number that will divide 307 and 330 leaving three remainders 3 and 7 respectively? Again same question है दोस्तों, 307 के केस में रिमाइंडर कितना आ रहा है, 3, तो 307 में से 3 माइनस करेंगे और 330 के केस में रिमाइंडर कितना आ रहा है दोस्तों, 7, तो उसमें से 7 माइनस करेंगे, तो ये हमारे पास बचेगा 304 और ये बचेगा हमारे पास 323। तो ये दो वैल्यूज, अब हमें चाहिए इनका HCF. तो इस केस में मैं डिफरेंस मेथड यूज करूंगा दोस्तों। डिफरेंस मेथड क्या बोलता है, इन दोनों वैल्यूज का हमें डिफरेंस लेना है और डिफरेंस कितना बन रहा है इनका, 19 बन रहा है। अब 19 के टेबल पे इनको मैं डिवाइड करके देख रहा हूं तो 19 के टेबल पे 304 भी डिवाइड हो रहा है और 19 के टेबल पे 323 भी डिवाइड हो रहा है, तो दोनों वैल्यूज डिवाइड हो रही हैं, तो ये डिफरेंस ही HCF होगा, तो आंसर आ जाएगा 19। तो हम देख सकते हैं कि क्वेश्चन टू क्वेश्चन वेरी करता है कि कौन सा मेथड सूटेबल है, कहीं पे फैक्टराइजेशन और कहीं पे डिफरेंस मेथड, कहीं पे लीस्ट वैल्यू मेथड, तो हम कोई भी मेथड अप्लाई कर सकते हैं जी। आइए नेक्स्ट देखते हैं। What is the greatest number which will divide 110 and 128 leaving a remainder 2? अब दोनों के केस में सेम रिमाइंडर है और रिमाइंडर कितना है, 2, तो रिमाइंडर हम माइनस करेंगे, 110 में से 2 माइनस करेंगे और 128 में से भी 2 माइनस करेंगे और इनका HCF मतलब 108 और 126। अब यहां पे भी मैं डिफरेंस मेथड ही यूज करूंगा, डिफरेंस कितना आ रहा है, 18। अब 18 के टेबल पे दोनों ही कैंसिल आउट हो रहे हैं जी, 108 भी कैंसिल होता है और 126 भी कैंसिल हो रहा है। इट मींस 18 HCF होगा, तो आंसर कितना आएगा जी, ऑप्शन नंबर 3। तो यहां पे भी हमने कौन सा मेथड यूज किया, डिफरेंस मेथड यूज किया जी।
आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The largest number which divides 25, 73, 97 to leave the same remainder in each case. सबसे बड़ा नंबर हमें पता करना जो 25, 73 और 97 को डिवाइड करेगा और रिमाइंडर सेम आएगा, बट रिमाइंडर कितना है वो गिवन नहीं है। तो ये फोर्थ कंडीशन है जहां पे रिमाइंडर सेम है बट रिमाइंडर नहीं पता, तो हम आपस में इनका डिफरेंस करेंगे और उसका HCF, मतलब कि HCF of x minus y, y minus z and x minus z, इन तीनों का डिफरेंस लेके उसका HCF। तो 25 में से 73 माइनस करेंगे, ठीक है जी, वो आ जाएगा हमारे पास 48। 73 और 97 का डिफरेंस निकालेंगे, ये आ जाएगा हमारे पास 24, और 97 और 25 का डिफरेंस निकालेंगे, ये आ जाएगा हमारे पास 72। तो ये तीनों का हमने डिफरेंस निकाला और इनका हमें क्या कैलकुलेट करना है जी, HCF निकालना है। अब इस क्वेश्चन में हम कौन सा मेथड यूज करें, डिफरेंस मेथड भी यूज कर सकते हैं और मैं इसमें यूज करूंगा लीस्ट वैल्यू मेथड। अब लीस्ट वैल्यू मेथड क्या बोलता था, सबसे छोटी वैल्यू हमने पिक करनी है और बाकी वैल्यूज को डिवाइड कर देना है। अब 24 सबसे छोटी वैल्यू, 24 से मैंने 48 को डिवाइड करके देखा, वो भी डिवाइड हो गया। 24 से मैंने 72 को डिवाइड करके देखा, वो भी डिवाइड हो गया। इट मींस इन तीनों का HCF कितना बनेगा, 24। तो यही हमारा आंसर भी होगा, यानी कि option number 1। Next, let n be the greatest number that will divide 1305, 46, 4665 and 6905, leaving same remainder in each case, then sum of the digits in n. अब तीनों के केस में रिमाइंडर सेम है बट रिमाइंडर नहीं पता, तो वही सिमिलर कॉन्सेप्ट जो हमने पिछले क्वेश्चन में किया, HCF of x minus y, जब भी हमें रिमाइंडर नहीं पता बट रिमाइंडर सेम है तो डिफरेंस लेना है और उसके बाद HCF निकालना है। तो इन तीनों का डिफरेंस लेते हैं जी, 1305, 4665 एंड 6905, इन तीनों का आपस में डिफरेंस उठाते हैं जी। ये डिफरेंस आ रहा है 3360, ये डिफरेंस आ रहा है दोस्तों 5600, सॉरी ये डिफरेंस आ रहा है यहाँ पे 2240, और 6905 और 1305 का डिफरेंस आ रहा है 5600। तो ये डिफरेंस आया दोस्तों हमारे पास x minus y, y minus z and x minus z का। अब इन तीनों वैल्यूज का हमें क्या कैलकुलेट करना है, HCF कैलकुलेट करना है। तो HCF कैलकुलेट करने के लिए आप लीस्ट वैल्यू मेथड या डिफरेंस मेथड कोई भी यूज कर सकते हैं जी, ठीक है। तो इसमें मैं यूज कर रहा हूं, अ, डिफरेंस मेथड। डिफरेंस मेथड सबसे छोटा डिफरेंस, सबसे छोटा डिफरेंस मेरे को यहाँ पे दिख रहा है जी इन दोनों के बीच, ठीक है जी। और वो डिफरेंस कितना है जी इन दोनों के बीच, 1।
वन टू जीरो, ग्यारह सौ बीस मुझे वो डिफरेंस दिख रहा है। और अब 1120 से डिवाइड करके देखते हैं कि ये सारी वैल्यूज डिवाइड होती हैं या नहीं होती। 1120 के टेबल पे 3360 डिवाइड हो रहा है, 1120 के टेबल पे 2240 भी डिवाइड हो रहा है, और 1120 के टेबल पे क्या 56 अंडर डिवाइड 5 से मल्टीप्लाई करके देखते हैं इसको, 0 5 2 ज़ा 10, ये भी हो रहा है दोस्तों। तो तीनों वैल्यूज इस डिफरेंस के साथ डिवाइड हो रही हैं, तो यही हमारा HCF होगा। तो ये सबसे बड़ा नंबर यानी n की वैल्यू कितनी है दोस्तों, 1120, ये n की वैल्यू है। अब हमें sum of digits of n निकालना है, तो इन सबको डिजिट्स को जोड़ेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, 4, 1 प्लस 1 प्लस 2, तो answer is option number 1 4, sum of digits of n। हाँ जी, तो एट्थ क्वेश्चन क्या बोलता है कि product of two two digit numbers is 2160 and their HCF is 12। हमारे पास दो नंबर्स हैं दो डिजिट के, और उन दोनों का प्रोडक्ट कितना गिवन है 2160, और उन दोनों का HCF कितना है 12। तो हमें बताना नंबर्स कौन से हैं। तो अब इस क्वेश्चन को हम बड़े आसानी से ऑप्शंस के साथ कर सकते हैं जी। हमें ऐसे नंबर्स चाहिए जिनका प्रोडक्ट कितना बने 2160। तो उसके हिसाब से पहली ऑप्शन नहीं हो सकती जी, इनका प्रोडक्ट 2160 नहीं बनता, और लास्ट ऑप्शन नहीं हो सकती, इनका प्रोडक्ट 2160 नहीं बन रहा। तो दो ऑप्शंस बचती हैं, एक थर्ड ऑप्शन और एक सेकंड ऑप्शन जिनका प्रोडक्ट 2160 बन रहा है। अब इनमें से जो सेकंड ऑप्शन है उसमें जो 30 है वो उसका फैक्टर 12 नहीं हो सकता, क्योंकि ये 12 के टेबल पे नहीं डिवाइड होगा, तो HCF 12 नहीं बनेगा, तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगी, तो एक ही ऑप्शन बचेगी which is option number 3, क्योंकि 36 और 60 दोनों का HCF 12 बन रहा है और इनका प्रोडक्ट भी कितना बन रहा है 2160। तो बहुत आसानी से हम ऑप्शंस के साथ इस क्वेश्चन को करेंगे जी। आइए नेक्स्ट देखते हैं। Maximum number of students among whom 1001 pens and 910 pencils can be distributed in such a way that each student gets the same number of pens and same number of pencil. हमें पेन और पेंसिल को डिस्ट्रीब्यूट करना है। पेन कितनी है जी हमारे पास 1001 और पेंसिल्स कितनी है हमारे पास 910। हमें इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना है कि हर बच्चे को सेम पेन और पेंसिल मिले, मतलब कि इनको डिवाइड करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है और सेम नंबर मतलब कॉमन फैक्टर चाहिए और स्टूडेंट्स भी मैक्सिमम चाहिए। इट मींस जो कॉमन फैक्टर वो सबसे बड़ा, तो HCF चाहिए, तो दोनों का HCF निकालूंगा और HCF के लिए मैं डिफरेंस मेथड को यूज करूंगा इस क्वेश्चन में, और दोनों का डिफरेंस कितना बन रहा है जी 91, और 91 के टेबल पे ये दोनों ही डिवाइड हो रहे हैं, तो हमारा HCF आएगा 91, तो आंसर भी हुआ 91, ऑप्शन नंबर 1।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जी। एक मिल्कमैन है जिसके पास 75 लीटर्स मिल्क है एक कैन के अंदर और 45 लीटर्स है दूसरे कैन के अंदर। हमें बताना है मैक्सिमम कैपेसिटी ऑफ कंटेनर, एक कंटेनर चाहिए मैक्सिमम कैपेसिटी का जिसके साथ मैं इन दोनों कैंस के जो मिल्क है उसको मेजर कर सकता हूं। ठीक है जी, तो इन दोनों को मेजर करने के लिए कंटेनर की रिक्वायरमेंट है, तो और वो भी मैक्सिमम कैपेसिटी का, मतलब हमें इन दोनों का HCF निकालना होगा 75 और 45 का, जो आएगा कि हमारे पास 15 लीटर। तो answer is option number 3। Next, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, बहुत बार कई डिफरेंट exams में ये क्वेश्चन पूछा गया है जी। क्या कहता है, What is the least number of square tiles required to pave a floor of room which is 15 meter 17 centimeter long and 9 meter 2 centimeter broad? एक रूम है जिसकी लंबाई पंद्रह सौ सेवनटीन, वन फाइव वन सेवन सेंटीमीटर और चौड़ाई 902 सेंटीमीटर है जी। इसके अंदर हमें स्क्वायर टाइल्स लगानी है, ठीक है जी, और स्क्वायर टाइल्स क्या लगानी है, least number of square tiles, कम से कम स्क्वायर टाइल्स लगानी है, ठीक है जी, ताकि ये रूम पूरी तरह कवर हो जाए और कोई भी स्पेस खाली ना बचे और हमें कोई सारी टाइल्स पूरे साइज की यूज करनी है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा दोस्तों, सबसे पहले हमें टाइल का साइज पता करना होगा। और टाइल का साइज हमें कहां से मिलेगा, हमें इन दोनों के कॉमन फैक्टर से, क्योंकि स्क्वायर टाइल है तो ऐसा साइज हमें फिट करना है जो लेंथ इस साइड पे भी पूरा आ जाए और इस साइड पे भी पूरा आ जाए, मतलब लेंथ और ब्रेड्थ का कॉमन फैक्टर। अब क्योंकि नंबर ऑफ टाइल्स हमें लीस्ट यूज करनी है तो टाइल का साइज हमें मैक्सिमम करना पड़ेगा। तो मैक्सिमम साइज की टाइल हमें चाहिए, मैक्सिमम डायमेंशन हमें कैसे मिलेगी, लेंथ और ब्रेड्थ का HCF 1517 और 902 सेंटीमीटर, ठीक है जी। तो ये दो वैल्यूज का HCF हमें लेना पड़ेगा, वहां से हमें टाइल की डायमेंशन मिलेगी। और इन दोनों का जब HCF हम कैलकुलेट करते हैं जी, तो दोनों का HCF आता है जी 41 सेंटीमीटर। इन दोनों का HCF कितना आएगा, 41 सेंटीमीटर। आप कोई भी मेथड यूज करके कैलकुलेट कर सकते हैं। अब 41 सेंटीमीटर मींस ये एक टाइल की डायमेंशन। अब क्वेश्चन क्या पूछता है, least number of square tiles, कितनी टाइल्स यूज होंगी। तो नंबर ऑफ टाइल्स निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पूरे रूम का area, area of room divided by area of one tile.
तो पूरे रूम का area L into B, L into B कितना हो जाएगा 1517 इंटू नौ सौ दो, और एक टाइल का एरिया कितना हो जाएगा, स्क्वायर टाइल है तो side into side 41 into 41। तो ये सॉल्व करने पे हमें मिलेगा जी 840 टाइल्स, सॉरी 814, 814, 814 टाइल्स आएंगी जी, यानी कि ऑप्शन नंबर 4। बहुत इंपॉर्टेंट है, टाइल का साइज पूछना है, पूछा जाएगा तो उसके लिए हमें पहले HCF, उसके बाद नंबर ऑफ टाइल्स निकालने के लिए area of room divided by area of one tile. Next, तीन सेट हैं जी हमारे पास English, mathematics and science books के। कितनी कितनी बुक्स हैं जी, 336, 240 और 96 बुक्स हैं। अब हमें इनको स्टैक करना है, अरेंज करना है जी, ठीक है जी, इनके हमें ढेरियां बनानी है, ठीक है जी, ताकि हर एक स्टैक के अंदर जो नंबर ऑफ बुक्स हैं वो सेम हो। हाइट ऑफ स्टैक क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। तो बताओ कितनी स्टैक्स बनेंगी, ठीक है जी। अब हमें स्टैक्स बनानी है, मतलब ढेरियां बनानी है जी, और ढेरियों की जो हाइट है वो सेम होनी चाहिए, ठीक है जी। मतलब हमें इन बुक्स को सेम हाइट के में डिवाइड करना है। डिवाइड करने के लिए हमें इनका कॉमन फैक्टर निकालना पड़ेगा जी। तो इन तीनों का हम निकालेंगे जी पहले HCF। HCF of 336, 240 and 96, इन तीनों का HCF आएगा जी, और वो HCF आएगा जी 48। मतलब अब ये हमें क्या मिल गया कि एक स्टैक के अंदर कितनी बुक्स होंगी। इस स्टैक के अंदर भी 48 बुक्स होंगी, ठीक है जी, इस स्टैक के अंदर भी 48 बुक्स होंगी। तो ये हमें पता चल गया कि हर एक स्टैक के अंदर 48 बुक्स। अब पूछा क्या गया, कितनी स्टैक्स बनी टोटल। तो नंबर ऑफ स्टैक्स निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, टोटल बुक्स, टोटल बुक्स कितनी है डिवाइडेड बाय एक स्टैक के अंदर कितनी बुक है, ठीक है जी, number of books in each stack. तो टोटल बुक्स इन तीनों को प्लस करेंगे जी, 336 प्लस 240 प्लस 96 डिवाइडेड बाय एक स्टैक के अंदर हमने कितनी बुक्स रखनी है जी, 48 बुक्स रखनी है। तो ये आ जाएगा 672 डिवाइडेड बाय 48, और ये डिवाइड करने पे हमें मिलेगा 14। तो कितनी स्टैक्स बनेंगी दोस्तों, टोटल 14 स्टैक्स बनेंगी, दिस वन 14।
नेक्स्ट, एक मिल्क वेंडर जिसके पास 21 लीटर काउ मिल्क है, 42 लीटर टोन्ड मिल्क है और 63 लीटर डबल टोन्ड मिल्क है। तीन तरह का मिल्क है, 21 लीटर, 42 लीटर टोन्ड मिल्क और डबल टोन कितना है, 63 लीटर्स। अब वो बोलता है if he wants to pack them in cans so that each can contain same litres of milk, ठीक है जी, कैंस में उसको पैक करना है और हर एक कैन में जो कप, मतलब क्वांटिटी है वो सेम होनी चाहिए। तो बताओ least number of cans required. तो सेम क्वेश्चन जो हमने पिछला किया, पिछले में हमें स्टैक्स बताने थे, इसमें हमें कैंस बतानी है। तो सबसे पहले हमें इनका HCF कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो HCF ऑफ 21, 42 और 63 वो आएगा दोस्तों 21। लीस्ट वैल्यू मेथड मैंने यूज किया, इसमें HCF आएगा 21। इट मींस उसकी जो कैन होगी, जो कैपेसिटी होगी उसकी, वो 21 लीटर होगी। तो नंबर ऑफ कैंस कितनी होंगी, टोटल मिल्क कितना उसके पास, तीनों को प्लस करके 21 प्लस 42 प्लस 63, 126, और एक कैन की कैपेसिटी कितनी है 21। तो नंबर ऑफ कैंस कितनी बनेगी, 6, यानी कि ऑप्शन नंबर 2, 6 कैंस। नेक्स्ट, एक फार्मर है जिसके पास 945 काउज हैं जी और 2475 शीप हैं। उन्होंने, उसने उसको क्या करना है, फ्लॉक्स में लेके जाना, मतलब के झुंड में, ठीक है जी, जिस झुंड काउज और शीप का अलग-अलग होगा और हर एक झुंड में जो नंबर ऑफ एनिमल्स हैं वो सेम होने चाहिए, ठीक है। अब जो फ्लॉक्स में नंबर ऑफ एनिमल्स हैं वो एज लार्ज एज पॉसिबल, मतलब मैक्सिमम जितने एक फ्लॉक के अंदर जानवर हो सकते हैं वो उतने रख रहा है। तो बताओ then the maximum number of animals in each flock and the total number of flocks required for the purpose. तो हमें दोनों चीजें बतानी है कि एक फ्लॉक के अंदर कितना जानवर होगा और टोटल फ्लॉक्स कितने बनेंगे। तो सेम जो हमने पिछले दो क्वेश्चन किए, अगर हमें ये बताना है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ एनिमल कितने हैं जी, तो उसके लिए हमें HCF निकालना पड़ेगा। HCF of 945 and 2475। तो इसका HCF निकालेंगे जी। ये HCF अगर हम निकालें फैक्टराइजेशन मेथड से तो ये आएगा जी 45, 45 HCF। अब ये जो वैल्यू आई, ये इसका मतलब है भी एक फ्लॉक के अंदर मैक्सिमम कितना जानवर है, तो वो 45 बनता है। उस हिसाब से एक ही ऑप्शन पॉसिबल हो रही है जी, ऑप्शन नंबर 3। और अगर हमें नंबर ऑफ फ्लॉक्स निकालने हैं तो उसके लिए भी हमें क्या करना पड़ेगा, नंबर ऑफ फ्लॉक्स निकालने के लिए टोटल जानवर, टोटल जानवर कितने हैं 945 प्लस 2475 और डिवाइडेड बाय एक फ्लॉक के अंदर कितने जानवर हैं 45, तो इसको डिवाइड करेंगे तो वो हमें कितना मिलेगा 76। तो ऑप्शन नंबर 3 हमारा करेक्ट आंसर बनता है जी।
हाँ जी, तो ये था दोस्तों हमारा सेकंड लेक्चर और इसके अंदर हमने HCF के कॉन्सेप्ट को डिस्कस किया। सबसे पहले हमने देखा कि HCF को कैसे कैसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं, उसके मैंने आपको डिफरेंट मेथड्स बताए, जिसमें मैंने फैक्टराइजेशन मेथड बताया, डिफरेंस मेथड भी बताया, लीस्ट वैल्यू मेथड भी आपको बताया करके, ठीक है जी। उसके अलावा इसके चार बेसिक कॉन्सेप्ट्स थे रिमाइंडर्स के साथ, वो भी मैंने आपको क्लियर किए, और इसके बेस पे जो ज्यादातर स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो भी मैंने आपको एंड में करवाए। तो होपफुली आपको ये वीडियो अब अच्छे से क्लियर हो गई होगी, कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आया होगा। तो आप वीडियो को बार-बार देखें, वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया।